अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहले जो खबर आ रही है कुवैत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन यानी केपीसी के तरफ से। तो कुवैत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन की तरफ से दोस्तों अनाउंसमेंट किया गया है कि इस साल लगभग 600 कुवैतियों को वहां पे नौकरी नौकरी पे वहां पे लगाया जाएगा, जो कि डिप्लोमा होल्डर होंगे, बैचलर डिग्री होल्डर होंगे, जो भी इन डिग्री वाले जो भी लोग होंगे तो ऑयल सेक्टर में उन लोगों को वहाँ पे नौकरियाँ वगैरह जो है दोस्तों दी जा रही हैं। तो जो भी वहाँ पे कुवैती नागरिक हैं, आप जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। लगभग 600 वहाँ पे वर्करों की आवश्यकता है जो कि कोयल कुवैत ऑयल कॉरपोरेशन में काम करना चाहते हैं, जाके अप्लाई वगैरह कर सकते हैं। अगली जो खबर दोस्तों आ रही साथियों, ministry of public work department की तरफ से आ रही है और और दोस्तों डिपार्टमेंट ऑफ मेट्रोलॉजी की तरफ से आ रही है। साथियों, आप लोगों को तो पता ही होगा कि कुवैत में इतनी ज़्यादा बारिश दोस्तों हुई है कुछ दिनों से अंदर और बहुत सारे जगह पे तो बहुत ही ज़्यादा बारिश अभी भी हो रही है, जिसके वजह से काफ़ी ज़्यादा लोगों को परेशानियाँ हुई, बहुत सारे कंप्लेन किए गए, टोल फ्री नंबर भी इसको लेकर जारी किया गया था वन वन टू। ये नंबर को आपको मैंने कई दफ़ा बताया भी कि किसी तरह का प्रॉब्लम हो तो वन वन टू पे आप कोई सहायता ले सकते हैं। तो इसी के रिलेटेड दोस्तों खबर आ रही है कि मिनिस्ट्री की तरफ से ये बताया गया है कि बारिश के दौरान लगभग 219 कंप्लेन को वहां पे दर्ज किया गया था। वहीं पे बताया गया है कि फरवनिया में लगभग 42 कंप्लेन आया, कैपिट कैपिटल गवर्नमेंट में इकतालीस कंप्लेन आया, हवल्ली में 25 कंप्लेन आया है, मुबारक अल कबीर में 24 कंप्लेन आया है और जहरा में 22 कंप्लेन आया है। तो दोस्तों इन जग जितनी जगहों का मैंने आपको नाम बताया, इन्हीं जगहों में से सबसे ज़्यादा बारिश हुई है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कंप्लेन वहाँ पर दर्ज किया गया। तो बारिश की वजह से दोस्तों कुवैत में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है, बहुत सारे जगहों पे पानी भर गई थी, बहुत सारे जगहों पे बहुत सारे जगहों पे दोस्तों रोड वगैरह जाम हो गया था। फिलहाल अभी अभी भी बारिश तो हो रही है, ऐसा नहीं कि बारिश ख़त्म हो गया है, बारिश बहुत सारे जगहों पे अभी भी हो रही है, पर वैसा नहीं है जैसे पहले हो रहा था। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही बहुत ही बड़ी खबर है दोस्तों, क्योंकि कुवैत से लगभग 530 एक्सपर्ट को वहां पे डिपोर्ट किया गया है एयरपोर्ट से ही। अब दोस्तों खबर यह है कि पासपोर्ट फॉर्जरी के आरोप में कुवैत में जब चेकिंग करते हैं लोग पहुंचते हैं तो पासपोर्ट फॉर्जरी के आरोप में लगभग 530 एक्सपर्ट को वहां पे गिरफ्तार किया गया और डिपोर्ट किया गया। वो लोग एंट्री करने की कोशिश कर रहे थे कुवैत में, तो फिलहाल सभी को पकड़ लिया गया है और सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। साथियों, यदि आप कुवैत में इलीगल तरीके से एंट्री लेने के बारे में आप सोच रहे हो तो बस ऐसा बिल्कुल ही मत कीजिए, क्योंकि आप इलीगल तरीके से एंट्री कुवैत में कभी भी नहीं ले पाओगे। तो ये मिनिस्ट्री की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया।
अगली खबर दोस्तों जो आ रही है साथियों, वो फिलीपींस के एम्बेसी की तरफ से आ रही है। तो दोस्तों माइग्रेंट जो लेबर सोसाइटी है उनके तरफ से और फिलीपींस की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि जितने भी Philippines to review employment contract, यानी जो भी एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट कुवैत और फिलीपींस के बीच में हुआ है उसको अब फिर से दोबारा रिव्यू किया जाएगा। जी हाँ साथियों, तो ये फिलीपींस के वर्करों को लेकर थोड़ी बुरी खबर तो ज़रूर है, क्योंकि जब रिव्यू होगा तो दिक्कतें आगे चल के बढ़ सकती हैं। तो ये सिर्फ अभी फिलीपींस के लिए अनाउंसमेंट किया गया है और इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश ऐसे देशों के लिए ऐसी कोई अपडेट नहीं है। तो फिलीपींस के लिए फिलहाल अभी अनाउंसमेंट किया गया, आगे जैसे ही कोई इस पर अपडेट आती है दोस्तों मैं आप तक शेयर जरूर करूंगा। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों बताने से पहले मैं आपको बता दूं, कोई भी मन में आपके सवाल हो, कोई जानकारी मुझसे चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिए या फिर इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करिए, मैं आप लोगों को सवालों के जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो हवली एरिया से आ रही है। तो हवली एरिया में लगभग वहाँ पे आज के दिन तेरह लोगों को पकड़ा गया अलग अलग वायलेशन के आरोप में, जो कि इलीगल तरीके से वो लोग वहां पे रह रहे थे। तो फिलहाल सभी को गिरफ्तार कर कानूनी कार्रवाई करके सभी को डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।